खुशकिस्मत वही इंसान है, हर चरणों में जिसका ध्यान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। खुशकिस्मत वही इंसान है, हर चरणों में जिसका ध्यान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। नर्तन पाकर हरि चरण में जो भी कोई ध्यान धरे, जो भी कोई ध्यान धरे। नर्तन पाकर हरि चरण में जो भी कोई ध्यान धरे, अपना बेड़ा पार लगावे औरा का भी पार करे। इस जग में वो पुरुष महान है, भगवान उस पे मेहरबान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। खुश किस्मत वही इंसान है, हरि चरणों में जिसका ध्यान है।
अभागे राजकुमार, होशियार हो जा, तेरा अंत समय आ गया है, मरने के लिए तैयार हो जा।
हाँ हाँ, जहां से आया था वहां जाने के लिए तैयार हूँ। आए हैं सो जाएंगे, बंदा हुआ है तैयार। कोई पहुंच गया, कोई जा रहा, कोई जाने को है तैयार।
राजकुमार, हम राज्य आज्ञा से मजबूर हैं।
हमारा काम है हुक्म बजाना, इसलिए हम पाप पुण्य से दूर हैं।
भाई तुम किसी बात से मत डरो, जो तुम्हारा काम है उसे पूरा करो। जन्म राजा के लिया था, दाग खाने के लिए जग में आया था, सरासर सर कटाने के लिए। बजाओ हुक्म राजा का, करो मौसी का चाया है, उठा करके खड़ग मारो, लो मैंने सिर झुकाया है।
अरे भाई, ऐसा करते हैं, इसके हाथ पैर काट कर कुएं में डाल देते हैं।
ठीक है,
अपने आप तड़प के मर जाएगा क्या?
हाँ।
तो साथियों, इस प्रकार जल्लाद पूर्णमल के हाथ पैर काट करके कुएं में डाल देते हैं। भगवान की करनी, उधर से गुरु गोरखनाथ अपनी जमात से वहां गुजर रहे थे। आगे देखिए क्या होता है।
बच्चा ओगरनाथ।
जी जी गुरुजी।
हम चलते चलते काफी थक गए हैं, आज हम यहीं विश्राम करेंगे।
जो आज्ञा गुरुदेव।
अरे बच्चा लोटा डोर उठाओ और सामने कुएं से जल भर लाओ।
जी, जो आज्ञा गुरुदेव, अभी जाता हूँ, गुरु के हुक्म से अभी शीतल जल लाता हूँ।
ले भाई, गुरु के हुक्म से और मैं शीतल जल लाता हूँ, गुरुजी ठंडा ठंडा पीवेंगे। अरे वाह, मैं भी पीऊंगा और भी पीवेंगे। ले भाई, बाल्टी मैंने पास दी भाई, पास दी भाई, डुबकी लगा दो एक दो, अड़ंगा हट जाएगा न्यून न्यून तो खींच ले तो। हाँ, अरे अरे इतना अंगा तो कदे नहीं लग गया रात के बात है। कोना पट्टी के बात हुई, इसने पकड़ ली। अरे देख तो देख के मतलब से। ओहो, थोड़ा झुक कर देख लूं हूँ। ओहो, अरे यो कद्दे भी ना देख क्या ऐसा हिसाब तो। ए बू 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 भूत, ओ गुरुजी बाजिए भूत। ऐसा अचानक नहीं देखा कदे भी। ओ नावड़िया बताइयो, ओ गुरुजी बाजिए, ओ भूत।
भूत? यहां कहां से आ गया भूत? बच्चा नागिया, फानिया, तुम जाओ, दरअसल बात क्या है पता लगाओ।
जो आज्ञा गुरुदेव।
अरे भूत को देख कर घबरा गया, ले हट। हम देखते हैं भूत तो क्या, हम भूत के बाप को भी साथ में खींचते हैं।
खींच के दिखाइयो।
अरे हट, गुरु का चेला होकर घबरावे, रस्सी नहीं खींचता, भूत डरा जा से।
अरे तू खींच के दिखा दे ना, मेरे तो घना जोर से तेरे माँ, दोनों ते भी फालतू जोर ला दिया मैंने।
ले हट, छोड़।
हाँ छोड़ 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 कर ले पकड़ हाथ में रखी।
अरे खिंचना तो दूर या तो टस तो मुस भी ना होती।
फिर वो क्यों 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 कर रहे थे?
अरे भाई ना गया।
हाँ फानिया,
आ दोनों गुरु भाई पकड़ के खींचांगे इस रस्सी ने।
चल देखा बाहर आ जा तू।
ए ले पकड़।
ले।
ए है मेरे यार पसीना पसीना कर दिए।
क्या करा?
इसमें जरूर कम ना कम बला है।
चल देखते हैं एक बार, झांकते हैं एक बार।
झांक के देखा। भूत भूत गुरुजी, गुरुजी भूत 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 गुरुजी, गुरुजी भूत।
भूत
हैं?
सभी चिल्ला रहे हैं, क्या बात है, चल के देखता हूं। हट जाओ, ये रस्सी मुझे पकड़ाओ।
लो जी गुरुजी, लो आप पकड़ो जी।
अरे वास्तव में इस कुएं में कोई बला जरूर है।
भूत।
अरे भाई, तू भूत है या बला? मुख से बोल, आखिर तू कौन है?
महाराज, न मैं भूत हूं ना कोई बला हूं, भाग्यहीन उस मालिक का बंदा हूं। भाग्य ने मुझे इस कुएं में ला पटका। दया के धाम हो तुम, दया करके दिखा दीजिए। प्रभु का मैं बंदा हूं, बचा लीजिए, बचा लीजिए।
अरे बच्चा, सब आओ, ये तो किस्मत का मारा इंसान है, इसे निकालो, इसके प्राण बचाओ। आहा, कितना सुंदर बालक है, मगर तन के जख्मों से निढाल है।
हाँ गुरुदेव, कुछ भी है, जब गुरु दयालु हो गया तो निश्चय ही गुरु की दया ते शरण में आके निहाल हो गया। गुरु जी इसका भी कल्याण कर दो।
ठीक है उगरनाथ।
अरे बच्चा, तुम कौन हो? किसके कुल का दीपक हो? और किस जालिम ने तुम्हें घायल करके इस वीरान कुएं में डाल दिया? क्या नाम है तुम्हारा और कहां के रहने वाले हो?
बाबा क्या बताऊं आपको, मुझे किसी दुश्मन ने मारा होता तो नाम बता देता। मैं तो अपनों से ही जख्म खाया हुआ अभागा बच्चा हूं। अब इस दुनिया में बेसहारा हूं, मेरा कोई नहीं है, मेरा कोई नाम पता और कोई ठिकाना नहीं है। मैं गुमनाम हूं बाबा।
बच्चा, लगता है तुम्हारा अंतर्मन बहुत दुखी है, फिर भी तुम्हारी कोई तो पहचान होगी। तुम्हारे माता पिता कोई तो होगा।
माता पिता होते तो क्या मेरा ये हाल होता? कोई भी बच्चा अपने माता पिता की जिगर का टुकड़ा होता है, भला वे मुझे घायल कैसे देख सकते हैं?
बच्चा, मेरे पूछने का तात्पर्य ये था कि तुमने अभी अपने श्रीमुख से कहा कि तुम तो अपनों की मार से घायल हो। आखिर वो तुम्हारे अपने कौन हैं जो तुम्हारा इतना बुरा चाहते हैं कि इस दुनिया से तुम्हारा नामो निशान मिटाना चाहते हैं?
बाबा मैं कैसे बताऊं आपको, मैं कुछ नहीं कहना चाहता।
बच्चा, निडर होकर कहो, मैं तुम्हारी हर संभव सहायता करूंगा। यदि तुमने कोई जाने अनजाने में गलती की है तो तुम्हें सद्मार्ग दिखाने की कोशिश करूंगा, और यदि तुम निर्दोष हो तो तुम्हारा जिसने ये हाल किया है उनको सबक सिखाऊंगा। तुम बताओ तो सही कि तुम्हारी इस हालत के पीछे आखिर सच्चाई क्या है। हम सभी तुम्हारे मददगार हैं। मेरा नाम गोरखनाथ है और ये मेरे शिष्य हैं। घबराओ मत, कहो क्या बताना चाहते हो?
बाबा रहने दो, मैं कुछ नहीं कहना चाहता। बस आप मुझे मरने के लिए यहीं छोड़ दें, मैं मरना चाहता हूं बाबा।
बच्चा, ये मनुष्य शरीर बहुत मुश्किल से मिलता है। अब तुम मनुष्य योनि में आ ही चुके हो तो कुछ ऐसे कर्म करने की कोशिश करो जिससे सदियों तक तुम्हारा नाम रोशन रहे। ऐसे कीड़े मकोड़ों की भांति गुमनाम क्यों मरना चाहते हो? ऐसी क्या सच्चाई है जो तुम जुबान पर लाने से डरते हो?
बाबा आप क्यों मुझे बताने के लिए मजबूर कर रहे हो? मैं बताऊंगा तो आप भी दुखी हो जाओगे बाबा।
बच्चा, जब तक तुम बताओगे नहीं तो मैं तुम्हारा दर्द कैसे जान सकता हूं?
ओहो, ये तुम्हारे पिताजी ने कैसा अनर्थ कर दिया। तुम्हारी मां का तो बहुत बुरा हाल होगा। इस निर्णय से कितनी बेबस और लाचार होगी।
हाँ बाबा, मेरी माँ ने मुझे बचाने के लिए मेरे पिताजी से बहुत मिन्नत मांगी, लेकिन पिताजी के दिलो दिमाग पर तो मौसी ने अंधकार का ऐसा पर्दा डाल दिया कि पिताजी ने न तो सच्चाई जाननी चाहिए और न ही मेरी माँ की कोई प्रार्थना सुनी। पिताजी के आदेश के अनुसार जल्लाद मुझे यहाँ लाए और मेरा ये हाल करके कुएं में धकेल गई और फिर आप लोगों ने मुझे प्राणदान दे दिया।
तुमने ठीक कहा था। सच्चाई जानने के बाद मुझे भी दुख हुआ, लेकिन अब मैं तुम्हें ऐसा वरदान देता हूं कि तुम्हारा कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा।
वो क्या बाबा?
बच्चा, मैं तुम्हें अभी अमर होने का वरदान देता हूं। अब वापस अपने घर जाओ, जाकर राज सुख भोगो और आनंद से रहो। जाओ, आयुष्मान भव।
नहीं बाबा, मैं वापस घोर अंधकार व पापों से भरी अंधेरी दुनिया में नहीं जाना चाहता। मैं अब आपकी शरण में रहना चाहता हूँ। आपने मुझे जीवन दान दिया है, आप ही मुझे भक्ति का सही मार्ग दिखा सकते हैं। इसलिए मैं अपना बाकी जीवन आपके चरणों में बिताना चाहता हूँ। मुझे अपने साथ रहने की इजाजत दे दो, बस मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस आप मेरे गुरुदेव बन जाओ बाबा।
<laughs> अरे बच्चा, योगी बनना इतना आसान नहीं है। योग साधना बहुत कठिन होती है। उसके लिए ध्यान सिर्फ भक्ति पर ही केंद्रित करना पड़ता है। और तुम ठहरे राजकुमार, जाओ और जाकर राजसी ठाट बाट का आनंद उठाओ। तुम्हारा ये कोमल शरीर जंगलों में घूमकर भस्म रमाने के लिए नहीं बना। साधु बनकर बहुत कष्ट झेलने पड़ेंगे, इसलिए मेरी बात मान और घर वापस जा।
नहीं गुरुजी, मेरी राजभोग में कोई रुचि नहीं है। मैं तो अपने आप को अब धन्य भाग मान रहा हूँ जो आप जैसे महान गुरु मिले हैं, और आपके चरण मैं कैसे छोड़ सकता हूँ जो मुझे सीधा स्वर्ग का द्वार दिखाएंगे। मैंने महलों में रहकर बहुत विश्राम किया, अमीरी के अनेक रंग देखे, मनुष्यों की पापी सोच देखी। अब मैं वहां वापस लौटकर नहीं जाना चाहता गुरुजी।
अरे बच्चा, फकीरों की राह कांटों पर चलने के समान है।
गुरुजी, मुझे स्वीकार है।
अरे बच्चा, नादान मत बन।
दर दर की ठोकरें खानी पड़ती हैं। तुम्हारी तो अभी तक अनेक दास दासियों ने सेवा की है, लेकिन यहां सब कुछ खुद ही करना पड़ता है। न रहने का ठिकाना, न भोजन मिलने की आस, बस फकीर बनकर घूमते रहते हैं।
गुरुजी, कष्ट उठाने के पश्चात आत्म मन को सच्चा सुख तो मिलता है।
बच्चा, इस कुंदन से शरीर में भस्म रमानी पड़ेगी।
रमाऊंगा गुरुजी, जो कष्ट आएगा उसको भी हंसकर सहन करूंगा।
यहां फटकार भी खानी पड़ेगी,
तभी तो जीवन में सुधार आएगा गुरुजी।
ठीक है बच्चा, तुम्हें फकीरी ही अच्छी लगी है तो तुम्हारी मर्जी। नौ निधियां सब सिद्धियां करूं तुझे प्रदान, अमर हुआ पूरन जति देता हूं वरदान।
इस तरह गुरु गोरखनाथ जी ने विधि विधान से पूर्णमल को अपना शिष्य बना लिया और धीरे धीरे पूर्ण भक्ति के सभी गुर सीखने लगा और घंटों प्रभु की भक्ति में लीन रहता। समय बीतता गया और समय के साथ साथ पूर्ण गोरखनाथ का सबसे चहेता शिष्य बन गया। लेकिन ये बात बाकी शिष्यों को बहुत अखरती थी और वे मन ही मन पूर्ण से ईर्ष्या करने लगे। आगे देखिए गोरखनाथ जी के शिष्य आपस में क्या कहते हैं।
गुरु भाई।
हाँ गुरु भाई।
ये पूर्ण तो बहुत चालाक निकला।
वो कैसे?
इसने तो अपने गुरु जी की आत्मा पर ऐसा अधिकार जमा लिया कि जैसे 2 साल का बच्चा अपनी माँ की दूधियों का मारा छाती के चिपटा रहे से, ऐसे ही ये पूर्णमल गुरु के साथ चिपका रहता है।
हाँ गुरु भाई, ये न तो हमारे साथ भिक्षा मांगने जाता है और न ही गुरुजी इसे भिक्षा लाने के लिए हमारे साथ भेजने का नाम भी नहीं लेते।
हाँ भाई, ये तो मजे से गुरुजी के साथ बैठकर हमारी लाई हुई भिक्षा को खाता है
और ऊपर से अपने ऊपर हुक्म भी चलाता है।
भाई, इसका कुछ करो ना, जिससे जोग जमात से हमेशा के लिए इसका टिकट कट जाए।
तो भाई मैं बताऊं एक बात।
बताओ गुरु भाई।
न्यू करो इसे सुंदरा रानी के महल में भिक्षा लाने को कहो।
के
सुंदरा रानी से क्यों?
क्या खास बात है वहां, बताओ तो सही।
वहां एक ऐसा राज्य है जहां सुंदरा रानी का हुक्म है।
क्या?
तुमने नहीं पता इस बात का?
बताओ गुरु भाई।
सुंदरा रानी का हुक्म ये है, जो सुंदरा रानी के महल में भिक्षा लेने आ जाए योगी, तो उसका सिर काट दिया जाए।
अच्छा। अच्छा, अच्छा। क्या गुरु भाई आप ये सच कर रहे हो?
और क्या मैं कोई झूठ बोलता हूँ? पूर्णमल को वहां भिक्षा के लिए भेजा जाए।
फिर इससे क्या होगा गुरु भाई?
अरे गुरु भाई, तुम तो बहुत भोले हो, तुमने इतना भी नहीं समझे।
क्या?
अरे ये वहां भिक्षा मांगने जाएगा और कभी लौट कर वापस नहीं आएगा। क्यों, कैसी कही?
मान गए गुरु भाई आपको तो।
लाठी भी नहीं टूटेगी और सांप भी मर जाएगा।
ठीक कहते हो गुरु भाई, पर उसे भेजें कैसे?
अरे गुरु भाई, इसे बोली की गोली मारो और बोल भी ऐसे कहो कि इसके दिल के पार हो जाए और भिक्षा लेने स्वयं ही चला जाए, फिर देखना क्या होता है।
तो फिर देर क्या है, वो देखो इधर ही आ रहा है। अब चुप हो जाओ गुरु भाई।
खुशकिस्मत वही इंसान है, हरि चरणों में जिसका ध्यान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। खुशकिस्मत वही इंसान है, हरि चरणों में जिसका ध्यान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। नर्तन पाकर हरि चरण में जो भी कोई ध्यान धरे, जो भी कोई ध्यान धरे। नर्तन पाकर हरि चरण में जो भी कोई ध्यान धरे, अपना बेड़ा पार लगावे औरा का भी पार करे। इस जग में वो पुरुष महान है, भगवान उस पे मेहरबान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। खुशकिस्मत वही इंसान है, हरि चरणों में जिसका ध्यान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है।
हरि भक्तों की करे जो सेवा और उन्हीं से प्यार करे, और उन्हीं से प्यार करे। हरि भक्तों की करे जो सेवा और उन्हीं से प्यार करे, ऐसा करने से उस नर को हरि सदा ही पार करे। भक्तों के वश भगवान है और भक्तों का करे कल्याण है। जो भूला हुआ परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। खुश किस्मत वही इंसान है हरि चरणों में जिसका ध्यान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। झूठ कपट छल पाप में जिसने ये जीवन बेकार किया, ये जीवन बेकार किया। झूठ कपट छल पाप में जिसने ये जीवन बेकार किया, उस नर से तो पशु भी अच्छा मर कर जिसने मोल लिया। भले बुरे की ना जिसे पहचान है वो मूर्ख वही अज्ञान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। खुश किस्मत वही इंसान है हरि चरणों में जिसका ध्यान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। हरि भगत को जो दुख देवे और उसका अपमान करे, और उसका अपमान करे। हरि भगत को जो दुख देवे और उसका अपमान करे, मारे पीटे और दुत्कारे और बड़ा अन्याय करे। ऐसा पुरुष तो राक्षस समान है, उसको मारते ही भगवान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। खुशकिस्मत वही इंसान है, हरि चरणों में जिसका ध्यान है। भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। कोई तो कोठी बंगलों का मालिक, खारा लूट हजारों में, खारा लूट हजारों में। कोई तो कोठी बंगलों का मालिक, खारा लूट हजारों में। कोई बेचारा पैसा पैसा मांगता फिरे बाजारों में। बिन हया कोई धनवान, आखिर जाना सब शमशान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। खुशकिस्मत वही इंसान है, हर चरणों में जिसका ध्यान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। जो भूला हुआ है परमात्मा वो इंसान नहीं हैवान है। आओ गुरु भाई पूरन, तुमने भजन में कितनी अच्छी बात कही है कि खुशकिस्मत वही इंसान है जिसका हरि चरणों में ध्यान है। लेकिन प्रभु में ध्यान लगाने के साथ कुछ कर्म क्रिया भी करनी पड़ती है।
गुरु भाई, मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाहते हो?
भाई, तुम समझ भी कैसे सकते हो? हमारी तरह उन हालात से गुजरे होते तो शायद समझ पाते।
गुरु भाई, ये तो सब अपनी अपनी किस्मत होती है। इस दुनिया में कोई तो इतना अमीर है कि धन दौलत का कोई ठिकाना नहीं, और कोई इतना गरीब है कि पैसे पैसे को तरस जाता है।
हाँ गुरु भाई, ठीक उसी तरह कोई तो दिन रात काम करके भी भूखा रहता है, तो कोई हाथ पे हाथ धर बैठकर चंगा माल खाता है।
गुरु भाई, आज आप कैसी बातें कर रहे हो? मैं आपकी बातों का मतलब नहीं समझ पाया।
हाँ भाई, समझोगे भी कैसे?
तुम भी तो पराई मांगी हुई भिक्षा खाकर पेट भरते हो।
ये तो तुम ठीक कहते हो, मैं आज तक भिक्षा मांगने गया ही नहीं। मुझे जैसे ही गुरुजी की आज्ञा मिलेगी मैं भिक्षा लेने अवश्य जाऊंगा।
गुरुदेव से भिक्षा की इजाजत लेना शिष्य का कर्तव्य है। गुरुजी अपने श्री मुख से कभी किसी को नहीं कहते।
पूर्ण भाई, तुम तो धर्म कर्म को जानने वाले हो और अब तो भक्ति ज्ञान भी प्राप्त कर लिया है।
हाँ हाँ, ये किसी को कष्ट नहीं पहुंचा सकता, खुद चाहे कितने ही कष्ट झेलने पड़ जाएं।
अरे पूर्ण, गुरु आज्ञा नहीं देते तो क्या हुआ? हम भी तो तेरे बड़े गुरु भाई हैं, हमारी भी तो बात माननी चाहिए। इसलिए हमारे कहने से आज गुरु जी की आज्ञा लेकर भिक्षा ले आओ। वैसे मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन बाकी गुरु भाइयों को बुरा लगेगा जो प्रतिदिन भिक्षा मांग कर लाते हैं।
बात तो तब बनेगी जब पूर्ण भाई रानी सुंदरा के हाथों से भिक्षा लाएगा और जोग जमात भोजन पाएगी।
हाँ भाई, ठीक कहते हो। पूर्ण वास्तव में हमारा सच्चा और ज्ञानी भाई है, तो आज गुरु जी से भिक्षा मांगने जाने के लिए इजाजत ले लेगा।
यदि ये बात है तो मैं जैसे भी हो गुरुजी को मना लूंगा और प्रण करता हूं कि भिक्षा रानी सुंदरा के हाथों से ही लेकर आऊंगा और अपना वचन निभाऊंगा। गुरु भाइयों।
क्यों, कैसा दाव मारे?
अब तो ये चारों खानों चित जाएगा।
अब ये अवश्य ही रानी सुंदरा के महल के पास जाएगा और जाते ही सिर कटाएगा। बस फिर तो हमारा रोज का जलना भुनना बंद हो जाएगा।
हो जाएगा।
क्यों?
बच्चा, अब हमने सभी सिद्धियां तुम्हें प्रदान कर दी हैं। इस प्रकार तू सब तरह से ज्ञानवान हो गया। अब सारी चिंताएं त्याग कर बस प्रभु की भक्ति में ध्यान लगा।
हे गुरुजी, मैं जीवन भर आपका आभारी रहूंगा कि आपके उपदेश ने मेरे पत्थर जैसे दिल को हीरा बना दिया। गुरुजी, और अब मेरे अंदर ज्ञान का भंडार आपकी ही कृपा दृष्टि से है, किंतु मुझ पर एक कृपा और कर दीजिए गुरुजी।
बोलो बच्चा, निसंकोच होकर कहो।
हे गुरुजी, मेरी इच्छा केवल भिक्षा को जाने की है, आप कृपया मुझे आज्ञा दे दीजिए।
भिक्षा की?
हाँ गुरुजी, मेरी इच्छा रानी सुंदरा के द्वार पर अलख जगाने की है और उसके हाथ से भिक्षा लाकर भेखवानी की सेवा करना चाहता हूँ।
हैं? क्या कहा तुमने? भिक्षा, वो भी रानी सुंदरा के हाथ से?
हाँ गुरुजी, आपकी आज्ञा से।
नहीं बच्चा, तू नहीं जानता, रानी सुंदरा बड़ी जालिम है। अगर उसके राज्य में भूले भटके कोई योगी चला भी जाता है तो उसका सर काट दिया जाता है। अगर तू वहां गया तो बचकर नहीं आएगा।
गुरुजी, आपका आशीर्वाद मेरे साथ है तो सुंदरा तो क्या, यदि पत्थर भी होगा तो पिघल कर मोम हो जाएगा। हे गुरुदेव, आप मुझ पर कृपा कीजिए, मुझे कुछ नहीं होगा। मैं भिक्षा लेकर अवश्य वापस आऊंगा गुरुदेव।
बात कुछ समझ में नहीं आई। पूरण को अवश्य ही किसी ने बहकाया है, तभी ये जाने की हट कर रहा है। बच्चा पूरण।
जी गुरुदेव।
तुम्हें कहीं नहीं जाना, तुम्हें तो अटल समाधि साधकर भजन में मगन हो जाना चाहिए।
हे गुरुदेव, मेरी भिक्षा को जाने की हार्दिक इच्छा है, यदि आप आज्ञा दें तो, क्योंकि जिस दिन से आपने मुझको दीक्षा दी है उसी दिन से गुरुजी मेरी मन में भिक्षा पर जाने की इच्छा है।
बच्चा पूरन, तुम्हारा भिक्षा लाने का विचार है, लेकिन मेरी आत्मा कहती है कि वहां मैं तुम्हें नहीं भेजूं, वहां अनहोनी होने की आशंका है।
गुरुजी, आपकी कृपा मुझ पर है तो मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता। बस आप अपने श्रीमुख से मुझे आशीर्वाद दे दीजिए, मैं सही सलामत वापिस आऊंगा गुरुजी।
ठीक है। अच्छा बच्चा, जाओ और सुंदरा के द्वार पर जाकर अलख जगाओ और उसके हाथ से भिक्षा लेकर जल्दी वापिस आना।
जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। जैसी आपकी आज्ञा, आपकी दया और आशीर्वाद से रानी सुंदरा के हाथ से ही भिक्षा लाऊंगा गुरुजी। आदेश गुरुजी।
आदेश बच्चा।
जिसने मुझको कुएं से जीवित लिया निकाल, अब भी वो ही रक्षा करी सतगुरु दीन दयाल।
सुनो बच्चा।
हाँ महाराज।
यहाँ सुंदरादे का महल किधर है?
महाराज, आप सुंदरादे के महल का रास्ता क्यों पूछ रहे हैं?
मुझे सुंदरादे से भिक्षा लेके आनी है बच्चा।
क्या कहा? भिक्षा लेके आनी है, वो भी सुंदरादे से? बाबा जी, आप हमारे साथ आइए, आप जो मांगोगे हम वही देंगे, लेकिन आप सुंदरादे से भिक्षा लेने मत जाना, वरना व्यर्थ में ही प्राण गंवाने पड़ जाएंगे।
हाँ साधु जी, वो साधु संतों को देखते ही तुरंत सिर कटवा देती है।
यहाँ जो भी साधु संत भूले भटके आए हैं, वो वापिस जिंदा लौटकर इस नगरी से नहीं गए।
हाँ साधु जी, उस हत्यारी के द्वार पर जाने से अच्छा तो आप हमारे साथ चलिए। आप भिक्षा में जो कुछ लेना चाहते हो वो हम आपको देंगे, लेकिन भूल कर भी सुंदरा दे के महल का रास्ता मत पूछना।
हाँ नाथ जी, आपकी कृपा से हमारे पास धन दौलत की कोई कमी नहीं है। आपको जो चाहिए ले जाइए, लेकिन ये सच कहता है कि सुंदरादे के द्वार पर मत जाइए।
आप लोगों ने मेरे भले के लिए सोचा है, आयुष्मान भव। किंतु मुझे तो अपने गुरु भाइयों को दिया वचन निभाना है और एक बार सुंदरादे रानी के द्वार पर अवश्य अलख जगाना है। अब या तो सिर कटाना है या फिर भिक्षा लेकर आना है। होगा वही जो विधाता ने भाग्य में लिखा है।
ठीक है महाराज, जैसी आपकी इच्छा।
अलख निरंजन, अलख निरंजन, भिक्षाम देही।
बाबा, जरा धीमी आवाज में बोलो। आप लगते तो बहुत तेजस्वी हो, लेकिन आज आपका दुर्भाग्य आपको गलत द्वार पर ले आया, क्योंकि यहाँ आने वाले योगी को भिक्षा की जगह मौत मिलती है। क्या आपको किसी ने नहीं बताया नगर में?
द्वारपाल, आपके नगरवासी बहुत भले इंसान और योगियों के बड़े शुभ चिंतक हैं, लेकिन हम योगी भी योग विद्या में निपुण हैं।
बाबा, आप योग विद्या में निपुण होंगे, लेकिन आज तक कोई भी योगी इस द्वार से जीवित वापस नहीं गया है। उनमें तो कुछ तो बहुत ही तपस्वी थे और आपकी तो उम्र भी नादान है।
कई योगी बाबा तो आपसे भी अनुभवी थे। आप मेरी बात मानो और वापस चले जाओ बाबा जी।
द्वारपाल, मैं आपकी महारानी से भिक्षा लिए बिना वापस नहीं जाऊंगा, ये मेरा दृढ़ निश्चय है।
योगी बाबा, अच्छी तरह सोच लो, यहाँ भिक्षा नहीं सजाए मौत मिलेगी। क्या ये बात आपकी समझ में नहीं आती क्या?
द्वारपाल, योगी जो मन धार लेती हैं उस इच्छा की पूर्ति अवश्य करती हैं।
लेकिन यहाँ इच्छा पूर्ति की बजाय आपकी मौत निश्चित है।
मैं मौत से नहीं डरता, बस मेरी एक विनती है कि मैं रानी सुंदरा से भिक्षा लेने के बाद ही इस जीवन से मुक्ति पाऊं। आप एक बार महारानी को जाकर मेरी विनती बता दें, फिर वो जैसा कहेगी मुझे मंजूर है।
योगी, क्यों जिद करते हो? महारानी ने आज तक किसी को भिक्षा डाली ही नहीं, फिर आप क्यों आस लगाए बैठे हो?
मरने वाले की आखिरी इच्छा को पूरी करना मौत देने वाले का कर्तव्य है।
कैसे हठी योगी हैं। अच्छा, मैं जाकर महारानी को आपकी प्रार्थना सुनाता हूँ।
आयुष्मान भव। तो मेरे गुरु भाइयों की ये इच्छा थी कि मैं रानी सुंदरा के हाथों मारा जाऊं। उनके मन में ऐसा बुरा विचार मेरे लिए क्यों आया? शायद गुरु की कृपा दृष्टि मुझ पर ज्यादा है। हे प्रभु, सबका कल्याण करना, जीवन और मृत्यु का चक्कर, ये सब आपकी अपरंपार माया है। जाको राखे साइया, मार सके ना कोई। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
महारानी की जय हो। महारानी, द्वार पर एक योगी आया है और आपसे भिक्षा लेने की जिद कर रहा है।
एक साधु और मरने के लिए आ गया। लगता है उसकी मौत उसे यहाँ खींच लाई है।
प्रतीक्षा करो योगी महाराज, महारानी अभी आती होगी।
एक बात बताओ द्वारपाल।
मत पूछो।
तुम्हारी महारानी योगियों की हत्या क्यों करवाती है? योगियों ने ऐसा इस नगरी का क्या कोई अनिष्ट किया है?
हमें कुछ नहीं पता, हम तो इतना जानते हैं आज तक कोई योगी इस नगरी से जीवित नहीं गया।
अलख निरंजन, अलख निरंजन, भिक्षान देहि माई।
आह, भगवान की शान है, कितना सुंदर, कितना सजीला नौजवान है। मेरा अनुमान है कि ये साधु वेश में स्वयं शंख चक्र गदाधारी वनमालाओं से अलंकित देव आदि श्री विष्णु भगवान है। निश्चय ही आवे प्रभु रूप फकीरी धार, धन्य हो गई आज मैं, आए प्रभु जी द्वार। नहीं नहीं, मैं ऐसे गुणवान, ऐसे खूबसूरत और चरित्रवान इंसान का कत्ल नहीं करूंगी। इसकी शान और शक्ल ने तो मुझे मंत्रमुग्ध कर दिया है।
महारानी, क्या देख रही हो? मुझे भिक्षा दीजिए।
महाराज विराजिए, आइए, मैं भोजन स्वयं अपने हाथों से तैयार करके आपको खिलाऊंगी। रचना उस जगदीश की देखो आज विचित्र, आज प्रभु आकर मेरा कर दिया धाम पवित्र।
नहीं महारानी, हम फकीर तो बहते पानी की तरह हैं जो कहीं रुकते नहीं। बस आपसे भिक्षा लेने की इच्छा थी, सो आप पूर्ण कर दो। मुझे और मेहमानबाजी की आवश्यकता नहीं। आप भिक्षा दें तो मैं वापस गुरु के चरणों में शीघ्र पहुंचना चाहता हूं।
संत जी, आप व्यर्थ दर दर मारे ना फिरिए। आप इस भगमा बाणी को उतार दीजिए और राजसी वस्त्र धारण कर लीजिए। आप मुझसे शादी करके मेरे स्वामी बनकर इस राज का कामकाज संभाल लीजिए।
महारानी जी, मैं जन्म से जति जोगी हूँ। मेरी सी कृपया इस प्रकार की बातें न करें। कृपया करके जल्दी भिक्षा दीजिए, मुझे जल्दी जाना है। मेरे गुरु मेरा इंतजार कर रहे हैं।
महाराज, आप अपना और अपने गुरुजी का शुभ नाम तो बताइए। महाराज, आपकी सेवा में बांदी हाजिर है और ये फौज, ये पलटन और बेशुमार अंधन भी तो आप ही का है। आप 52 सूबों पर हुक्म चलाइए। महाराज, अब मान भी जाइए, इस दासी को छोड़कर कहीं ना जाइए। ये भेष फकीरी दूर करो, अब भूलो अलख जगाने को।
भरपूर खजाने भरे हैं सब, मनमानी मौज उड़ाने को। नित्य दूध में स्नान करो, सेवादारी में हाजिर हूँ, मन के पूरे अरमान करो।
महारानी जी क्षमा कीजिए, मैं भारत अखंड सियालकोट नरेश महाराज सलेभान का पुत्र हूँ। समय अपने ही राज्य को त्याग दिया है, राज सुख भोग को त्याग करके वैराग्य लिया है, तो अब ये तुम्हारा राजपाट मेरे किस काम का है?
हाँ, भरतखंड, पंजाब के राजा शलीभान का राजकुमार, और वो भी मेरे द्वार। अब तो महाराज विराजिए ना।
महारानी, भगवान के लिए मेरे शरीर को हाथ न लगा, अन्यथा तू पछताएगी। मेरे गुरु ने योग दृष्टि से देख लिया तो तू जलकर भस्म हो जाएगी। मेरे से दूर ही रहिए महारानी।
हाँ, ऐसी करामाती फकीर हैं तो वास्तव में गजब हो जाएगा, सब काम बिगड़ जाएगा। यदि पूरन का गुरु रुष्ट हो जाएगा तब मैं क्या करूंगी? पूरन की जुदाई कैसे सहन करूंगी? हाँ हाँ, ये विचार ठीक है। सतगुरु के पास जाऊं और श्री सतगुरु से पूरन को मांग लाऊं। स्वामी जी, आपके गुरु इस समय कहाँ ठहरे हैं?
इस दुष्ट पापन सुंदरा दे, जिसने 1700 साधुओं की ब्रह्म हत्या का पाप कमाया है, अब तो इसे अपने पाप के कर्मों का भोग भोगना ही चाहिए और संतों का कत्ल करने वाली इस कहानी का भी अंत होना ही चाहिए। ऐसा ही करता हूं।
महाराज, क्या सोचने लगे? मैं पूछ रही थी कि आपके गुरुजी कहाँ ठहरे हैं।
देवी सुंदरा, यहाँ से 3 कोस पर जोग जमात का ठिकाना है और 64 योगन, 52 भैरव, 56 कलबे विराजमान हैं। और
तो फिर आप धैर्य धार विराजिए, मैं जोग जमात के भंडारे का प्रबंध कर तुम्हारे साथ चलती हूँ।
चलो, जैसा तुम उचित समझो।
अरे जुल्म कर दिया, जुल्म कर दिया भाई।
रे के कर दिया या के हो गया?
गुरु भाई, पूर्ण ने जुल्म कर दिया।
हाँ, के
खुद तो मर ही गया, लेकिन हम सबको भी मरवाएगा।
क्यों?
वो देखो रानी सुंदरा की फौज।
अरे किससे है?
देख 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 देख, रानी सुंदरा की फौज हमें पकड़ने आई है। मरने से पहले अपना पता ठिकाना भी बता गया होगा।
हाँ ठीक कह रहे हो नागिया भाई, वो आ गई।
अरे इससे अच्छा तो हम पूर्ण को यहीं बैठे बिठाए भिक्षा लाकर खिला देते, कम से कम जान से हाथ धोने की नौबत तो नहीं आती। हाँ
भाई ओगरनाथ, ये आपका ही विचार था ना? देखना अब सिर कैसे धड़ से दूर जाकर गिरेगा। ना भिक्षा लानी पड़ेगी और ना ही तपस्या करनी पड़ेगी।
बस भाई, अब प्रभु घर जाने की सोच ले। बड़े बुजुर्गों ने ठीक ही कहा है, दूसरे के लिए खड्डा कभी मत खोदो, वरना एक दिन तुम खुद उसी में गिर जाओगे। हाँ, आज हम भी अपने ही खोदे हुए खड्डे में गिरकर मरने वाले हैं। ओ गढ़ मरवा दिए तने।
हाँ गुरु भाई, पूर्ण तो गजब डाल दिया।
अरे ठीक कह रहे हो भाई, मरवा दिया हमको।
हे भगवान दया के सागर, दया करण का काम तेरा, निराकार सा कार चराचर, सभी जगह घर गाम तेरा। हे भगवान दया के सागर, दया करण का काम तेरा, निराकार सा कार चराचर, सभी जगह घर गाम तेरा।
खर्च करोड़ खोड़ जल में यो के खेल खिलाया प्रभु। जानी जानी ध्यान धरे तू टोया जिसने पाया प्रभु। अद्भुत माया विराट रूप तने गीता मधुर साया प्रभु। मैं ममता मेरी तेरी या सब झूठी माया प्रभु। अजर अमर शिव शंकर शंभो जग में रोशन नाम तेरा। निराकार साकार चराचर सभी जगह घर गाम तेरा। सूरज चांद और तारे गण में चमक दमक प्रकाश करें। अगन पौन जल थल मंडल पांचों तत्व निवास करें। मोर मुकुट मुरलीधर मोहन बंदराबन में वास करें। भक्तों का दुख हरने वाले दुष्ट जनों का नाश करें। जगन्नाथ रामेश्वर बद्री पुरी द्वार के धाम तेरा। निराकार साकार चराचर सभी जगह घर गाम तेरा। हाँ, हमको ना छावा, इब ना छावा। हाँ। अरे भाई रुको।